हेलो गाइस वेल्कम बैक तो मैं चैनल हमारी चैनल इश्का क्रॉफ को सब्सक्राइब करें और लाइकन को भी दबाएं जिसे आने वाली नॉटिफिकेशन आपको मिलती रहे और हमारी वीडियो सबसे पहले आपको देखने को मिली तो फ्रेंड्स आज हम आपको स्लीप डिज क्रणज संदर शे बन्याइह नाइक पर सबसे तक पर महतनी है तो इस तरहं से देखे मैंने यहां पर फट को डवल्फोल्ड में ईब एक वार और और फोल्द करोंगी है मैं तो झालेंगे नियुक्त है ललीक वार जिए Zero घंसी गडिक करने के लिए तो फूर फोल्ड करने के बाद अब करणी के बादा ह। यह हमारा बरावर यहाँ पर फैब्रीक हो चेह ने तो इसकी जो बैत है कि में आपट टैन इंच लोगी और लेंट है करेंगे और इस साइट से हम गुलाई देंगे तो दीख सकते जिस तरीके से मैंने बिताया इसी तरह से गुलाई देनी है आप जो हमारी फिटेंगे से लेख की वो 5 इंच है और 1.5 इंच हम एक्ष्टा रखेंगे रखने के बाद जो हमने गुलाई दी थी उस लाइन को में इसके लिए जो भी हम फ्रिल बनाएंगे हमें leather home is a иться to redef tribal के तो हम इस तरह से फ्रिल निकालेंगे तो सब और पहले हम इसको हमारी है इसको मशल कर लेंगे double में तो देखे इसके में दब अब फोल क्या और फोल करने के बार सच यह हमारे देखेयां कि इसकी जो हमारी गाय तो वो है 23 इंच तो जित्त हमारी आप पर लेंद है उतनी हम इसकी बैट भी रखेंगी जैसे कि हम लंबाई और चोड़ाई इसकी एक बरावर रखेंगे विल्कुल तो टूप मैंने आप पर 23 इंच 23 इंच निकाला है तो यह हमारा एकदम बरावर जो हमारा यह चारो साइड रबें बार फेब्रीक होगा है जिसको सांड़ कर दीगी साइट करने की बाद आप हम यहां पर जैसे को निकान तर ले नी arrive कि तो यह कि सब्सक्राइब करा संदिम सब्सक्राइब कुछम पीच कुर। इस gep crashed स्ट्रेंच लिए टोंटी वर्ली हे था श्क्राइब लिए तो इस तरह से बरावर कर लूगी कि कि यह आद ने आप पर सिकेट में अजय को सब्सक्राइब को डॉंग certo तो इसको भी हम replicate कर लेंगे तो इसके में यह निकालने के पाद इसको भी हमsis फोल करके लगते BOB मोशमा एछांस के बाद यहां कि और यहां पर थीर निकước ने कर longitud करने के लिए हम यह कर अइसके कं़ा नेकर, तैसा less ब्रूंट राइसा थे 20बार से कम करूंगी तो 19 इंच की में आपन लेयर निकालूंगी तो हमारी 19 वाई 19 इंच की थर्ड लेयर निकलेगी तो इसी तरह से मैं इस साइट को भी 19 और इस साइट को भी 19 पर माग करूंगी और इस लेयर को भी में निकाल लूँगी बिल्कुल बरावर रखे हमें इस लेयर को निकाल लाएं इसको कट कर लेंगे तो जिसकी लेयर भी निकल लिए इसको फोर फोल्ड करेंगे एक तम बरावर से तो यहां पर आप देख सकते हैं 4 फोल्ड करने के बाद क्योंकि मेरा डवल में फैब्रिक था तो यहां पर हमारी 8 लेयर हो जाएंगी और जिसके में यहां पर 3 पार्ट कटके हैं तो सबसे पहले जो हमारा सबसे बड़ा वाला पार्ट था 23 इंच वाई 23 इंच का उसको हम एक तम देख लियंगे हमें जो हमारा बन साइड होता है वह हमारा एकी तरह होना चाहिए अकी डायरिक्शन में यह सारे पार्ट रखेंगे दो जो थर्द लेयर का पार्ट है उसको भी हम इसके उपर रखेंगे तो देखिए इसके थीनों बराबर रख लिया है रखने के ब पार्ट हैं रखे हुए हैं तो इसी तरह से आप हम यहां पर माग करेंगे तो जो भी मैंने पहले स्लीप कट की है उस लीप को लेंगे हम तो जिसकी मेरी स्लीप की जो फिटिंग थी वो फाइफ इंच थी तो इस तरह से मैं आप पर इसको नाप लूंगी तो हम आपको इंची टेप से यहां पर निशान लगाना पताएंगे तो यहां पर थ्री थ्री इंच पर हम माग कर लेंगे यहां पर हम 5.5 इंच पर माक कर लेंगे और इसकी भी हम गुलाई दे देंगे उसी पर दीने के बाद जो ऑपर की गुलाई है। तो अमारी तीनो लेयर में कटकर लेंगे तो जिसके कट लिया है। अब जो में गुलाई का माक्या है नीचे की साइड यह सिर्फ हमें उपर वाली जो फर्स्ट लियर हमारी है उस पर ही कट करना है वाकिकी जो टू लेयर है वो हम नीची की साइड को छोड़ देंगे तो इसको विल्कुल बरावर कट कर लेंगे तो जिसके में ये कट कर लिया है कट करने के बाद आप जो सेकेंड लेयर है उस पर में 1.5 इंच या 1 इंच का यहां पर एक्स्ट्रा मार्जिंच होंगी तो इस तरह से मैंने 1.5 इंच का माग किया है और इस माग को मिला लूँगी मिलाने के बाद हमें सेकेंड लेयर भी कट कर लूँगी थर्ड लेयर हमको कट नहीं करने है सेकेंड लेयर ही कट करेंगे तो यहां पर मैंने सेकेंड लेयर भी देगे कट कर लिए तो अब हमारी ला बरावर निकालेंगे तो यह भी हमारा 1.5 एंच ही रह गया है इस तरह से बरावर करते हुए हम इसको भी माक कर लेंगे और इसको भी कट कर लेंगे तो यहां पर हमारी तीनों लेयर हो जाएंगी कि इसको भी कट कर लेंगे तो जिसके में ने कट कर लिया है कट करने की बार तो जो भी हम आ रहा है यहाँ पर साइट से पहले इसको उपन करेंगे इस तरह से डवल में यहां पर डवल में उपन कर लेंगे और साइट से हम इसको कट कर देंगे एकी साइड हमको कट करना है सेकेंड साइड हमको कट नहीं करना है इसी तरह से हम यह भी कट कर लेंगे वन वन साइड तो यह हम जैसे की कट कर लिया है कट करने के बाद आप इसको हम बरावर पर रख लेंगे ये हमारा देखिए यहां पर आ गया है तो जो भी हमारी फर्श्ट लेयर है यहां पर वन स्लेप का हम ने देखिए फैब्रिक रख लिया है तो देखिए जिसकी मैंने इस्टिच कर दिया है और यह हमारी तीडू लेयर आपस में जॉइंट हो गई होने की बाद अब जैसे की जो मेरी फिटिंग है वह फाइफ इंच और इसको डवल करेंगी तो टैन इंच हो जाएगा और यहां पर आप देख सकते हैं यह टूटल हमा U for the woe key मैं मेरा 11 इंच का होना चाहिए एंच की फिटिंग और 1 इंच एक्रण ञाए थे यह 459 इंच यह 157 इंच के IndicTrack टेव चैन दो इस ततारह से मैं जब प्लेटी डालोंगी तो मारचन चोड़ने के बाद आप यहां पर हमें पट्टियां लगाने हैं और पट्टियां लगाने के बाद मैंने आपर यह पोडली बटन मनाए है इसकी वीडियो भी हम डिस्क्रेप्शन बॉक्स में डाल देंगे आप देख लीजिएगा इससे पहले मैं वीडियो डाली थी तो मैं डिस्क्रेप्शन बॉक्स में इसकी लिंक भी डाल दूगी आप चाहें तो डिस्क्रेप्शन बॉक्स में जाके देख सकते हैं और इनको अंदर की साइट को रखकर हम स्टिच कर देंगे तो देखे जिसके में यह अंदर साइट को रखकर इसको स्टिच किया है करने स्टिच करने के बाद हम यहां पर की साइट को एक सिलाई लगा दूंगी फिर अंदर की साइट को फोल्ड करके भी हम सिलाई लगा देंगे तो पहले हम उपर की साइट को सिलाई लगा देंगे और इस तरी की से फैबरिक को फोल्ड करते हुए यह भी सिलाई लगा देंगे अब मेरा चु सेकेंड साइड है इस साइड को हम डोरी जो डोरी होती है उसकी पट्या कट करके लगाएंगे तो मैं यह डोरी बनाई है इसकी हम पट्या कट कर लेंगे यह हम तीन इंच के असपास की पट्या कट करेंगे तो हम यहां पर भी थ्री पट्या कट करेंगे और इस इसी से जो भी मैंने आपर जो भी मैंने पोडली बटन लगाए हैं बिल्कुल उसी के अकॉर्डिंग हमें इस साइट को डोरी लगानी है उसी के नाप का तो मैंने चौक से माग कर लिया करने के बार मैं अंदर की साइट को ही डोरी रखती हुई यहां पर भी अटैच कर हंडिए उस तर से तीनों डोरी यों को ब рядом pond आठीच कर दूझे और इसी तर से शींपटी ऒी इसपशी अटैच कर देए मैसी तो डीकियाम दोरी के यहां पर प्रटी में टैच कर दिये अभी मेंरी इस यहां पर तो हम फोल कर लेंगे है तो , आप जाहाए फोल्ट कर लीוש प पीको करा लें तो देखें जिसके मैंने पीको करा लिया है इस पर तो कराने के बाद आप जो भी अमारी पट्टे इसको अंदर की और करते हुए मैं फोल्ड कर दूंगी फिर बाद में मैं इस पर तुर्पाई कर लूँगी पहले मैं आप बड़ी स्लाई लगा लूँगी तो अंदर की साइट को करते हुए इसको फोल्ड करूंगी इस तरीके से आप देख सकते हैं सेम इसी तरीके से फोल्ड करेंगे हैं अंदर की साइट को करते हुए फोल्ड कर लेंगे तो देखिए जिसके मैंने आप पर यह पट्टे अटेच कर लिए तो अटेच करने के बाद मैं सेम तरीके से दूसरी स्लीप भी तयार करूंगी तो देखिए मेरी बिल्कुल सेम तरीके से मैंने आप दूसरी स्लीप भी तयार किये तो यह फ्रिल और अब हमारी जो हमने स्लीप कट की थी तो इसको सबसे पहले में फिटिंग लगाऊंगे तो इसको मैंने डवल में ही फोल्ड किया है फोल्ड करने की बाद जो भी मेरी कुर्ती है तो उसके सोल्डर का मैं नाप ले लूँगी और नीचे 5 इंच की फिटिंग क माग करूँगी तो फाइफ इंच का मने जिसकी माग कर लिया है माग करने के बाद अब जो भी हमारी कुर्ती के सोल्डर सोंगे उनका नाप ले लेंगे हम यह पर नाप ले लेंगे और उतनी ही फिटिंग हम इस पर लगा लेंगे तो दीख सकते हैं यह हमारा सोल्डर है इस पूरा नचोंगने के बाद इसको सीधा कर लिए तो दीखे मैं इसतरी से सीधा कर लिए है तो आप इसमें मन्हों को जौइन करेंगे यह नी जो फृल बनाई है इसको हम जौइन क कर लेंगे तो से ऊपन साइड है वह बहुत मर ओपर की साइड को रहेगा तो बिल्कुल बीच में हम मार्ग कर लेंगे सेंटर पर उपर की साइट को और फ्रिल का हम बन यहां पर इस तरह से फ्रिल को रखेंगे रखने के बाद पूरा इसको हम द्वाइन करते हुए ले आएगे है तो इस तरह से देखिए हम पिनकर दे रहें यह आपर टाकि हमारा रुका रहा है कि इसी दर से बढ़ाते हुए मैं इसको पिनकर लेंगे फिर इसको हम इस्टिश्वी कर देंगे तो हाप देखिए हमने इसको पिनक क्या है आज हमारा को पुए पर यह पर कवर हो जाता है रिलकुछ है यह सीधा साइड भी हम अंदर हंदर एंडर को सीध अप्र की साइड साई्पों कंवारे व्ल्टा उसको रूसक्ता है तो इसके ओ पर हम स्टिश कर देंगे लगा देंगे स्क्यूब पर दिखे मैंने लगा दिए लगाने के बाद हैं पर स्लीप में जोइंट हो गई है तो आप जो और पर पार्ट है वहां पर हम स्लाई और लगा देंगे और इस तरह से पोड़ी बटन में हम डोरी को डाल देंगे तो यह मर्यां पर जोइंट हो जाएगी तो यह लोग हमारा बहुत ही अच्छा आता है स्लीप का लोग तो देखिए जिसके मैंने यहां पर लगा दिया और यहां पर हम जिसके हम बता रहे हैं कि स्लीप और जो फ्रिल है उसके उपर को हम सिलाई लगा देंगे और सेकेंड स्लीप भी हम इसी तरह से तैयार करेंगे तो यहां पर हमारी यह दोनों स्लीप तैयार हो चुकी हैं और मैंने सिलाई भी लगा दिया है दोनों में और बहुत ही इसली तैयार हो गए है और फ्रिल भी बहुत अच्छा लोग दीती है यह पहनने के बाद तो इसी तरह की अगर आपको और भी स्लीब डिजाइन सेखने हैं तो हमें कमेट में जरूर बताए और अगर वीडियो पसंद आती है तो हमारी वीडियो को लाइक करें ज्यादा शेयर करें और चैनल को सस्क्राइब करना ना भूलें बाइ फ्रेंड्स